इस वीडियो में हम लोग करंटाफेर्स करेंगे 22 मार्च के यह हमारा डेली करंटाफेर्स वीडियो है आपके आने वाले आर्बेग अससेस्टेंट एक्जाम एक्जाम सिद्भी एक्जाम यह जो भी कोई एक्जाम अगले 6 महीनों में है उन सबी के लिए वर्ड वाटर डे मनाते हैं चैंस 22 मार्च को 22 मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड वाटर डे और 21 मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड पोईट्री डे 22 मार्च को वर्ल्ड वाटर डे 21 मार्च का वर्ल्ड पोईट्री डे तेन्स मैंने डोनों की पर मैंसेast नहीं करिया हैं आप लोग प्रीज इसकी थीम को एक बार गूंगल करके अपने नोट में लिकली जिएगा फीट इनकी आपको गूंगल करनी है और अपने दोस्तों उन्हों ने उड़ान स्कीम को दिखाया था विनिस्ट्री ऑफ सीविल अवियेशन ने दूसरी चीज़ Ministry of Civil Aviation का यह पहली बार था कि उन्होंने अपना टब्लेव दिया है This was the first time that Ministry of Civil Aviation has presented their टब्लेव एट Republic Day Parade तो Ministry of Civil Aviation का best central ministry टब्लेव हो गया First time उन्होंने प्रेजंट करा टब्लेव था इनका उड़ान स्कीम का Ministry की बात करते हैं तो राजीप चंदरशेकर करनात्का से हैं Union Minister है और जंडल भीके सिंगाजयबाद से हैं वो Minister of State है दोस्तों जो क्वेटी है क्वेटी क्वेट कंट्री की कैपिटल है क्वेट सिटी भी इसे कहते हैं क्वेटी भी से कहते हैं यह अर्थ पर हॉटेस प्लेस रिकॉर्ड हुआ है अभी और यहां पर 53.2 डिग्री सेल्सियस का टेंपरिचर रिकॉर्ड किया गया है क्वेट की दोस्तों कैपिटल है क्वेट सेटी जिसे क्वेटी कहते हैं जिस सिटी के लिए न्यूज है और इसकी करनसी है दिनार हॉटेस प्लेस बना है 53.2 डिग्री सेल्सियस यहां का टेंपरिचर रिकॉर्ड किया गया है एस जिफसी बैंक ने दोस्तों दो चीज़े लॉंच करी है एक है स्माल ठब वेपार प्रोग्राम रिटेलर्स के लिए दूसरा है आटो फरस्ट एप है इसमाल ठब वेपार प्रोग्राम लॉंच किया है रिटेलर्स के लिए और आटो फरस्ट एप लॉंच करी है एच डिफसी बैंक ने दोस्तों एच डिफसी बैंक का हेड़ ऑफिस जो है हेड ऑफिस है इसका मुंबई में आपको बताना है कमेंट सेक्षिन में किसके हेड कौन है एच डिफसी बैंक के हेड कौन है यह आपको कमेंट सेक्षिन में बताना है फोन पे ने गिग इंडिया नाम की कंपनी का एक्वायर कर लिया है अपने अप्ट्रुडक्स बढ़ान करने के लिए फोन पे नंगिएंडिया नाम की कंपने को एक्वायर कर लिया है कर साथ सबस्क्राइब कॉस्थ आश्वाबत करन सियरल्प नियमनत तुल कुमेनिस्तान अश्वरत सब्सक्राइब दुबारा बोलो तुर्कमेनिस्तान अश्गवबत मनत और यहां के प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं सरदार बेरदी मुखा में दो इंडियन एकनॉमिस है जेयती घोष यह यूएन के एडवाइजरी बोर्ड में सेलेक्ट हुई हैं इंडियन एकनॉमिस जेयती घोष हैज बिन सेलेक्टेट इन यू यूनाइट नेशन एडवाइजरी बोर्ड दोस्तों यूएन का अपको पता होगा कि नियॉयॉक में हैं नहीं पता तो में लिख देता हूं हेड़कॉर्टर जो है यूएन का देट इन नियॉयॉक आपको बताना है कि इसके हेड़ कौन है हेड़ कौन है यूनाइट नेशन्स के इसके अलावा आएट धारवाड के साथ भी टाइब कर रहा है एक ब्रॉट टीम है डेटा साइंस फर वाटर सेक्योरिटी एंड अग्रिकल्चर सस्टेनेंस इस थीम को लेकर आएट धारवाड दोनों मिलके काम कर रहे हैं इंडिया ने शेचलिस के साथ मिलकी अपनी मिलिट्री एक्सरसाइज करी है लामिती दो हजार बाइस इंडिया और सेचलिस लामिती दो हजार बाइस एक एक्सरसाइज कर रहे हैं मिलिट्री एक्सरसाइज है शेचलिस की बात करें दोस्तों तो शेचलिस की कैपिटल है वि लिक्टोरिया रिस्ट एशूर्ड ये और फिश्वनाथ की कि यूझा बेए कि रिकटर को यूथी है। डियूरामर्हसी वेनर्देजूर्वेली ये फिमेल है। इन्होंने विमेंज की टृपल जंप में वडिट कॉर्ड बनाया है। इनका 15.74 मीटर का लीप है, इन्होंने अपना ही खुद का रिकॉर्ड ब्रेक करा है, नया गोल्ड रिकॉर्ड बनाया है, यूलिमार रोजास ने, वेनिजुएला से भी ये बिलॉंग करती है, और ये इन्होंने करा है वर्ल्ड इंडोर जैंपियंशिप्स में, गोल्ड मेड हुआ है, इसे इंडियन वेल्स मास्टर भी कहा जाता है, बी एनपी परिबास ओपन टैनिस टूर्णमेंट को इंडियन वेल्स मास्टर भी कहा जाता है, इसका 2022 का एडिशन हुआ, इसमें वुमें सिंगल जीता है आईगा सुयातेक ने जो की पॉलन से हैं, मैं सिंगल जीत हुमारे आते रहेंगे अलग अलग टॉपिक्स पर अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक दो वीडियो एंड शेर देस विद यो फ्रेंड्स थैंक यू वेरी मुच